हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम msc प्रीवियस, जिसके अंदर हमारे पास से पेपर फोर्थ चल रहा है, डीजी एंड टीए यानी differential geometry and tensor analysis. और आज इसके अंदर हमारे पास लास्ट यूनिट चल रही है फिफ्थ और लेक्चर्स नंबर टू है, ठीक है। और जो हमारे पास स्टूडेंट सेकंड सेमेस्टर से हैं उनके लिए भी पेपर फोर्थ है। पेपर का नाम है उनके लिए Riemannian geometry and tensors analysis. उस स्टूडेंट्स के लिए यूनिट थर्ड का लेक्चर्स नंबर टू है, यानी जिसका साल में एक बार एग्जाम होता है यूनिट फिफ्थ होगी। साल में दो बार एग्जाम होते हैं सेमेस्टर सिस्टम्स वाले, उनके लिए यूनिट नंबर थर्ड है। और बुक हमारे पास कौन सा है, टीए यानी टेंसर से एनालिसिस का, ठीक है। तो देखो आज हमारे पास इस लेक्चर्स नंबर टू के अंदर हम बढ़े, उससे पहले हम लेक्चर्स वन के अंदर छोटी छोटी प्रॉपर्टी आपको लिखवा चुके हैं। उम्मीद है वो आपको अच्छे से समझ में आई होगी और आपने फेयर रजिस्टर में उसे नोट भी किया होगा, ठीक है भाई। उम्मीद है आपको ठीक ठीक आपने प्रैक्टिस की होगी उसका कि किस प्रकार से हमारे पास christoffel symbol होता है। तो चलिए उससे आगे बढ़े। सबसे पहले हम एक बार बिल्कुल शॉर्टकट में लिखता हूं मैं क्रिस्टोफोल christoffel symbol या क्रिस्टोफोल ब्रैकेट्स बोल सकते हैं। सबसे पहले बताइए हमारे पास फर्स्ट काइंड क्या होता है या christoffel symbol का फर्स्ट काइंड क्या होता है। तो आप इसको इस प्रकार से लिखेंगे आई जे और के, ठीक है। क्या आ जाएगा भाई, हाफ है डेल जी अपॉन, कोई भी ले लो, आई का के के साथ, पहले आई का के के साथ, जे गायब है तो अक्स की पावर में लगा दो, फिर इस जे का के के साथ है, फिर इस जे का के के साथ है, आई गायब है तो आई लगा दो, फिर हमारे पास है आई जे, फिर हमारे पास है आई जे और आई जे है तो के गायब है तो के लगा दो। ये हमारे पास से फर्स्ट काइंड होता है। इसी प्रकार हमारे पास christoffel symbol का सेकंड काइंड क्या होता है, कोई भी सिंबल हम कैसे भी ले सकते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ ले लिया आई जे और के, ठीक है, यहाँ ले लिया मैंने आई जे और के, तो यहाँ क्या आ जाएगा जे के, तो यहाँ क्या आ जाएगा भाई जे के। अब जैसे मान लो यहाँ आपने एल लगाया तो जी की पहले ये आई ऊपर आई लगाओ और ये एल लगाओ, तो ये आई और एक बार चलो एम लिख लो, तो ये एम लिखेंगे तो ये हमारे पास है एम आ जाएगा। ये हमारे पास Christoffel symbol of a second kind होता है। फिर हमने लिखी थी फर्स्ट प्रॉपर्टी, फिर हमने लिखी थी भाई फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है किसकी, christoffel symbol की। तो यही था, इसको उल्टा लिख दो, कैसे भी लिख दो christoffel symbol की हमारे पास फर्स्ट प्रॉपर्टी ऐसे करो जैसे आपने लिख दिया आई जे और के, ठीक है। तो आपको क्या लिखना होगा फर्स्ट प्रॉपर्टी में, आई जे और के को, ये जो आई जे है ये आप इधर लिख दो। अब इधर मान लो आपने एम लगाना चाहा तो यहाँ आ जाएगा जी के एम, यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, जी के एम आ जाएगा। ठीक है, तो एक तो हमारे पास ये है और एक हमारे पास है इस प्रकार से ये christoffel symbol की फर्स्ट प्रॉपर्टी होती है। ऐसे लास्ट लेक्चर्स के अंदर हम सेकंड प्रॉपर्टी भी कर चुके हैं, रिपीट इसलिए कर रहा हूं ताकि समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। जैसे ये आ जाए डेल एक्स की के आ गया, तो एक बार तो आई का के के साथ, एक बार तो क्या आ जाएगा भाई आई का के के साथ कॉमा जे लग के आ जाएगा, प्लस जे का के के साथ आई आ जाएगा, जे का के के साथ और हमारे पास आई आ जाएगा। ये हमारे पास सेकंड प्रॉपर्टी है। आज हम पढ़ने वाले हैं थर्ड प्रॉपर्टी। तो ये आपको डाटा पीछे के याद रखने हैं कि Christoffel symbol of first kind क्या होता है भाई, आई जे और के। आपको पता है इसका दूसरा सिंबल ऐसे भी है, ये के और आई जे, जो आगे हम msc फाइनल के एक रिलेटिविटी या थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी नाम का पेपर आएगा, उसमें बहुत बार ये सिंबल या इसको आप ऐसे लिख सकते हैं आई जे और के। ठीक है, ये इसके सिंबल हैं, ये हम आगे चल के काम में लेंगे msc फाइनल के अंदर। तो आपको ध्यान रखना है कि फर्स्ट काइंड हमारे पास क्या होता है, सेकंड काइंड हमारे पास क्या होता है, फिर christoffel symbol की फर्स्ट प्रॉपर्टी याद रखना है, फिर christoffel symbol की हमें सेकंड प्रॉपर्टी याद रखना है, और एक थर्ड प्रॉपर्टी है और एक फोर्थ है, दोनों ही करेंगे थर्ड और फोर्थ। तब तक आप इस डाटा को ऐसा का ऐसा याद रखिएगा। ठीक है भाई, तब तक हम इस डाटा को ऐसा का ऐसा याद रखने की कोशिश ही करते हैं कि किस प्रकार से हमारे पास इसके सिंबल होते हैं, आई है, जे है या के है, ये सब हमारे पास रटने की जरूरत आपको नहीं होनी चाहिए। ठीक है भाई, ये आई जे के है, ये सब आपको रटने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। कैसे भी स्टार्ट कर दो, जैसे फर्स्ट आई का के के साथ जे, फिर जे का के के साथ आई, इस प्रकार से आप आड़ा टेढ़ा लिखोगे दो तीन बार सिंबल बदल बदल के, तो आप बड़े ही आसानी के साथ अपना प्रूफ है वो कर पाओगे। ठीक है, तो अब आप हेडिंग लगाइए हमारे पास कि टॉपिक तो यही चल रहा है पीछे वाले लेक्चर्स का, property of the Christoffel symbol. आज हमारे पास इसके अंदर प्रॉपर्टी थर्ड है भाई, आज हमारे पास इसके अंदर प्रॉपर्टी थर्ड है, और एक बार प्रॉपर्टी थर्ड को आप ऐसे याद रखोगे। ठीक है भाई, एक बार प्रॉपर्टी थर्ड को ऐसे याद रखोगे, del G M K upon L. तो देखिए पहले वाले में एम आ गया, फिर दूसरे वाले में के आ गया। ठीक है, इसके साथ आई लिया है तो इसके साथ भी आई लिया है। देखिए पहले हमने एम लिया है तो क्या बच गई, एम लेने के बाद के और एल बच गए, तो के और एल लगा दो, के और एल बच गए तो आप के और एल लगा दो। ठीक है, के लेने के बाद कितना बचा है, एम और एल बचा है, तो आप एम और एल लगा दो। देखो याद रखने का तरीका देखो, ऐसे बना लो, जैसे ऐसे है कि del G I J upon del X की के, डेल एक्स की के, तो देखो ये भी माइनस जी की पावर यहाँ कुछ ऐसा आएगा, माइनस जी की पावर यहाँ भी कुछ ऐसा आएगा। पहले तो आप ब्लूप्रिंट ये याद रखो कि कुछ ऐसा होता है। अब देखिए हमारे पास ये आई और जे है ना, तो पहले एक नंबर पे तो आप लगाइए आई और दो नंबर पे आप लगाइए जे, ठीक है। देखिए एक नंबर पे आप देखिए पहले क्या है हमारे पास आई है तो ये हमने आई लगाया, फिर हमारे पास जे है तो जे लगाया। अब देखिए यहाँ आई काम में ले चुके तो यहाँ जे आ जाएगा, यहाँ जे काम में ले चुके तो आई आ जाएगा। ठीक इसी प्रकार देखो दो ही तो थे एम और के, तो ये एम आ गया, ये के आ गया, एम के बाद के इधर आ गया, के के बाद एम इधर आ गया, ठीक है। अब वापिस देखो यहाँ एम गायब था तो के और एल है, तो देखो के के नीचे जस्ट एल है। अब नीचे वाला एल इधर भी है और नीचे वाला एल इधर भी है, तो नीचे हमारे पास के है, ये के इधर भी है और ये हमारे पास के इधर भी है, ठीक है। अब आपकी मर्जी, जैसे इन्होंने आई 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 और आई लगाए हैं, आप कुछ भी लगा सकते हो, बस आई काम में आ गया तो मैं एम लगाना चाहूंगा तो ये एम एम, और यहाँ भी एम लगाना चाहूँ तो एम और एम आ जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से हमारे पास ये christoffel symbol की थर्ड प्रॉपर्टी है। शुरुआत में ये याद नहीं रहेगी, इधर उधर में परेशानी होगी, पर दो तीन बार आप रनिंग में इसे लिख लोगे बिना देखे, उसके बाद आप इसको समझ जाओगे कि पहले देखो एम, ऐसे देखो पहले आई लिखा और जे लिखा, देखो इसे दोबारा से लिखते हैं तो क्या लिखोगे, सबसे पहले तो ऐसे बना लेना माइनस जी और माइनस जी, माइनस जी और माइनस जी, ठीक है। तो आपको कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है। जैसे ऐसे आ गया कि एल एम और एन, ध्यान से देखना, पहले नीचे एन है ना, ये राइट साइड में नीचे की ओर लिख दो, पहले तो इसको लिखो, बस बात खत्म, ठीक है। अब एल और एम है, एल इधर लिखो तो एम इधर लिखो, या एम इधर लिखो तो एल इधर लिखो, एम इधर लिखो तो एल इधर लिखो, ठीक है। बस ये हो गया। अब अपनी मर्जी से यहां आप कुछ भी एक सिंबल ले सकते हैं। जैसे मान लो मर्जी से हमने के लिया है तो यहां लगा दो, के लिया है वही यहां लगा दो। <coughs> देख लो ये हो गया हमारे पास christoffel symbol की थर्ड प्रॉपर्टी। तो मैंने इसे तरह तरह से याद रखने का तरीका है ये बता दिया है। अब हम इसका एक बार प्रूफ देख लेते हैं ताकि ये हमारे पास बहुत ही अच्छे से याद हो जाए, ठीक है भाई, ये हमारे पास बहुत ही अच्छे से याद हो जाए। तो देखिए हमारे पास यही प्रॉपर्टी है। एग्जाम में आपको कैसे पूछेगा, क्वेश्चन बना के लिख लो, सो that प्रदर्शित करो कि इसके बराबर ये होता है। यस, आप क्वेश्चंस बना के लिख लो कि सो that del जी की पावर एम के अपॉन डेल एक्स की power m is equal to minus G M I K I L minus G K I M और I L. देखो सबसे पहले तो आप इस बात का ध्यान रखिए, एग्जामिनेशंस के अंदर ये सिंबल बदले जा सकते हैं, इस बात की कोई गारंटी नहीं रहेगी। हालांकि कोशिश ये रहेगी कि सेम क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशंस के अंदर मैच हो जाए, बट यहाँ बदल के आपको आई जे के दे सकता है, और ये आगे बदल के कुछ और दे सकता है, इसलिए आप प्रोसेस ध्यान से देख लीजिए कि किस प्रकार से करना है, क्या मानना है। लिखा हुआ तो आपकी बुक में भी है, बट आपको समझना है कि कौन सी जगह हमें क्या लेके चलना है। ठीक है भाई, तो देखिए सबसे पहले हम इसका प्रूफ करते हैं, तो हम लिखेंगे कि इसके प्रूफ में सिंस we know that, ठीक है भाई, सबसे पहले हम इसके प्रूफ में लिखेंगे कि सिंस we know that, चूंकि हम जानते हैं कि भाई सिंस we know that, चूंकि हम जानते हैं। अब आप तो आपको ऐसे जानते हैं कि जैसे ऐसे हो गया जी आई जे, ऐसे देखो, और जी जे के, जी जे के, तो ये डेल्टा के और आई बन जाएगा। ये हमारे पास डेल्टा के और आई बन जाएगा। देखो इसे हमेशा ऐसे ध्यान में रखो, इसे इस प्रकार से लेना है कि एक नीचे का और एक ऊपर का कैंसिल हो जाए, भले ही के कैंसिल हो जाए, भले ही आई कैंसिल हो जाए। ठीक है भाई, सबसे पहले तो आप इसी चीज़ का ध्यान रखोगे कि इसे इस हिसाब से मानो, जैसे मान लो मैंने मान लिया जी एम एन, तो जी की पावर या तो एम लोगे या एन लोगे। जैसे एम ले लिया और ये एल, तो एम से एम कैंसिल होने के बाद ऊपर एल बचा और नीचे एन बचा। ये हमारे पास पढ़ चुके हैं हम पीछे वाले यूनिट फोर्थ के अंदर इसी टेंसर्स एनालिसिस का। तो ये हमारे पास क्रोनिकर डेल्टा की प्रॉपर्टी होती है। ये कोवेरिएंट वेक्टर कहलाता है, ये मतलब ये कॉन्ट्रावेरिएंट और ये कोवेरिएंट कहलाता है, आपस में सेकंड ऑर्डर के हैं। तो आपको इस हिसाब से लेना है कि एक कट के हो जाए और इस प्रकार से आ जाए। अब यहाँ हमें क्या लेना है, तो आप लेफ्ट हैंड साइड में देखते हुए चलेंगे, ध्यान देना राइट हैंड साइड में हम बिल्कुल भी ध्यान नहीं देंगे। ठीक है, दो तीन चीजें यहाँ पर ध्यान देंगे कि हमारे पास यहाँ कौन कौन से इंडिसीज हैं, आपको पता है ना, ये तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि यूनिट फोर्थ को भूल गए हैं क्या, या पीछे वाले यूनिट को भूल गए हैं जिसके अंदर मैंने इंडिसीज बताई थी। कौन कौन सी इंडिसीज हैं, एम है, के है, एल है, यहाँ आई आ गई, आई आ गई, एल है, के आ गई, आई आ गई, एम आई के एल। यहाँ हमारे पास चार इंडिसीज हैं, एम के I L, यही अदर के I L, L I K, M I L, K I M, M M I, उल्टे सुलटे ये हमारे पास ही चल रहे हैं। सबसे पहले हमें कुछ इस प्रकार से मानना है कि एक क्रोनिकर डेल्टा, तो ध्यान रखना हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड के अंदर इसमें से कोई एक बच जाए, या तो आप एम बचा लो या हमारे पास के बचा लो। तो देखो इस हिसाब से लिखो, लिखना मत एक बार केवल समझो कि ये हमारे पास ऊपर या तो एम बच जाए या फिर हमारे पास के बच जाए। ठीक है, या तो हमारे पास एम बच जाए या हमारे पास के बच जाए। जैसे दोनों ही तरीके से करके दिखाऊंगा। जैसे हमने मान लिया कि हमारे पास के बच गया, ठीक है। अब और कौन सी आ गई, ये हमने के को काम में ले लिया है। हमें यहाँ तीन काम में लेनी है। देखो आई जे जे और के, कोई तीन आएगी तो एक तो हमने ले लिया है किसको काम में, एम को काम में ले, के को काम में ले लिया है। एक आपको यहाँ जो कॉमन चल रही है, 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 एक आप उसको ले लो।
जी और आई, जी और आई। अब यहां हमारे पास है और जी और आई, ध्यान देना यहां भी देखो आई और आई कॉमन चल रही है, आई और आई कॉमन चल रही है, तो क्यों ना यहां आई और आई कॉमन ले लें। तो यहां भी आई ले लिया और यहां भी हमने आई ले लिया। तो इसके लिए तो बचाना होगा के, और इसके लिए आप इनमें से मत लेना, कोई भी नया ले लो। जैसे मान लो मैंने जे ले लिया तो ये हमारे पास जे आ जाएगा, ठीक है। यहां मान लो स्टार्टिंग में आप एम लेना चाहो तो यहां एम लिख सकते हो और यहां हमारे पास एम आ जाएगा। इस बात से हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो सबसे पहले ही पहले आप ये लिखोगे कि since we know that G I J, since we know that, एक तो हमने ले लिया जी आई जे और एक हमने जानबूझ के ले लिया जी की आई और के, तो ये हमारे पास क्या बचेगा भाई? तो देखिए आई से आई कैंसिल, के और जे बचेगा, ये हमारे पास बचेगा डेल्टा के और जे। इसको आप मानिए ये हमारे पास इक्वेशंस नंबर वन है। और ध्यान से देखिए ना किस प्रकार से हम मानेंगे, क्योंकि मैं इसलिए जोर दे रहा हूं इस बात के ऊपर कि एग्जामिनेशंस के अंदर ये सिंबल बदल के दिए जा सकते हैं। यस, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि यहाँ एम के और आपको एल ही लिख के देगा, यहाँ के सिंबल आपके पास बदल के आ सकते हैं। तो देख लेना थ्री इंडिसीज हैं एम के और एल, और यहाँ आई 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 और आई कॉमन है, तो आई कॉमन है तो एक तो आई नीचे लो और एक आई ऊपर लो, पहले तो इसका इलाज करो कॉमन वाले का। अभी यहाँ ऊपर कोई एक ले लो, या तो एम या के, जैसे मैंने के लिया है, ऊपर के लिया है तो के बचना चाहिए। अब अपनी मर्जी से, जैसे मैंने मान लिया ये जे है, ठीक है, तो देखिए <clears throat> आई से आई हमारे पास कैंसिल, आई से आई हमारे पास कैंसिल, नीचे जे बच गया, ऊपर के बच गया, ऐसा हम जानते हैं। तो चलो देखो एक बार कहीं ना कहीं हमारे पास के हमें आता हुआ दिखाई दे रहा है। ओके, ये हमारे पास क्या है, क्रोनिकर डेल्टा। आपको पता है क्रोनिकर डेल्टा की वैल्यू या तो जीरो होगी या वन होगी। अब आप इसका डिफरेंशिएशन कर लो। तो सबसे पहले ही पहले यही बात है कि चलो ये क्वेश्चन आ जाएगा तो हो सकता है आप याद भी रख लोगे, पर ध्यान देना याद नहीं रहेगा। इन तीन इंडिसीज में जो यहाँ कॉमन चल रही है उसको तो आपको कॉमन लेना है, आई और आई। अब इसमें से या तो एम बचाइए या के बचाइए, तो हमने मान लो के बचा दिया, तो नीचे ऐसे ही जे लगा दिया, तो ये के और जे। कैसे भी टारगेट ये है कि हमारे पास एक लेफ्ट हैंड साइड यहाँ से आ जाए। अब देखो हमारे पास ये वास्तव में क्या है, देखो लेफ्ट हैंड साइड में देखो जी की एम के है, क्या इसका डिफरेंशिएशन नहीं हो रखा है? देखो एक बार आप इसी चीज को, इस लेफ्ट वाली चीज को आप ध्यान से देखो, ये जो जी की पावर एम के है, क्या हमारे पास इसका डिफरेंशिएशन नहीं हो रहा? यस, किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है भाई? एक्स की पावर एल के रिस्पेक्ट में। तो हम क्या बोलेंगे, now differentiation से equation one, now differentiation से equation one with respect to, विद रिस्पेक्ट टू, किसके रिस्पेक्ट में करें भाई हम, एक्स की पावर एल के रिस्पेक्ट में, एक्स की पावर एल के रिस्पेक्ट में बोथ साइड we get. तो जैसे ही हम दोनों पक्षों से इसका एक्स की पावर एल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, तो ये तो आ जाएगा, देखिए ध्यान से इसका करना है हमें एक बार, तो ये इसको मान लो फर्स्ट पद और इसको मान लो सेकंड पद, पहले को छोड़ दो दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरे को छोड़ दो पहले का डिफरेंशिएशन। ध्यान देना ये तो क्वेश्चन से ऊपर का प्रूफ हमारे पास यहाँ से स्टार्ट है, कहीं हो सकता है आपको दिखाई ना दे, ठीक है। तो यहाँ से देखो पहले को छोड़ दो, तो हमने पहले को छोड़ दिया जी आई और जे को, दूसरे का डिफरेंशिएशन कर दिया, किसके रिस्पेक्ट में करना है भाई, एक्स की पावर एल के, तो आप ऐसा कैसा लगा दो एक्स की पावर एल और ये आ गया जी की पावर आई के, ये आ गया जी की पावर आई के, प्लस दूसरे को छोड़ दो, प्लस दूसरे को छोड़ दो आई और के को, पहले का डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में भाई, एक्स की पावर एल के रिस्पेक्ट में, तो ये एक्स की पावर एल और ये है जी आई जे, ये है जी आई जे, और ये क्या हो जाएगा भाई, जीरो हो जाएगा। इसका डिफरेंशिएशन हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। साइड में लिख देना, चूंकि ये क्रोनिकर डेल्टा है भाई, ये हमारे पास क्या है, क्रोनिकर डेल्टा है, इसकी वैल्यू आप जानते हैं या तो जीरो होती है या वन होती है। जीरो कब होती है, not is equal to J, one कब होती है, जब के और जे बराबर आ जाए। तो अब चाहे आपके पास जीरो आए या कांस्टेंट आए, जीरो या कांस्टेंट का अवकलन क्या होता है या डिफरेंशिएशन क्या होता है, इसका जीरो ही होता है, इसलिए इस क्रोनिकर डेल्टा का डिफरेंशिएशन जीरो आ गया, ठीक है। तो सबसे पहले ही पहले ये हमारे पास इंपॉर्टेंट बात थी कि किस प्रकार से आप इसे याद रखोगे। तो यहाँ ध्यान दे लेना, जो कॉमन आ रहा है दोनों में ही आई आई, वो आपको काटनी है ऊपर नीचे। इसका या तो एम ले लीजिए या के, मान लो एग्जाम में यहाँ कुछ बदल के है तो उसका कोई एक सिंबल ले लीजिए, यहाँ अपनी मर्जी से नया सिंबल लगाइए तो ये नया सिंबल इधर आ जाएगा। फिर दोनों साइड आप डिफरेंशिएशन कर देना। यहाँ जो भी हो क्वेश्चन में, यहाँ तो एल है, मान लो अगर जे आ जाए के आ जाए तो उसके रिस्पेक्ट में आप इसका डिफरेंशिएशन कर देना, ठीक है। अब देखिए हमारे पास कौन सा हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, जी की पावर ऊपर लगा हुआ है, इसमें जी की नीचे लगा हुआ है। ध्यान से देखना भाई, इसमें एक एक साइड में लेके जाना है, तो हो सकता है आप डिफरेंशिएशन करते वक्त पहले इसको छोड़ दो, इसका कर दो, इसको छोड़ दो, इसका कर दो। ये भी तो हो सकता है कि मान लो पहले आपने इसे छोड़ दिया और इसका कर दिया डेल एक्स की L G I J plus ही दूसरे को छोड़ दिया और इसका कर दिया डेल एक्स की एल जी आई के, और ये आ जाए जीरो। ऐसे मानो अब मैं बोलूं कि ये हमारे पास उस साइड में ले जाओ, तो आप ऐसे रट लोगे कि हाँ एक एक साइड में लेके जाना है, तो आप इसमें इसको इधर ले जाओगे और जानबूझ के परेशान हो जाओगे। जानबूझ के तो नहीं होगे, बट आपको फिर पता चल जाएगा कि हाँ प्रैक्टिस वास्तव में क्या चीज़ होती है।
तो आप जितना इजी समझ रहे हैं, है तो इजी, बट ये पूरा का पूरा प्रैक्टिस के ऊपर ही डिपेंड है। तो ध्यान देना लेफ्ट हैंड साइड में क्या आ रहा है भाई, जी की पावर में आ रहा है, है ना भाई, जी की पावर ऊपर आ रहा है। देखो कॉन्ट्रावेरिएंट या कोवेरिएंट, तो ऊपर की ओर है, तो यहाँ ऊपर ये वाला है या ये वाला है, तो ये वाला है, तो इसको तो रखिए लेफ्ट साइड में। तो नेक्स्ट स्टेप आ जाएगी, ये तो आ जाएगा हमारे पास लेफ्ट साइड में डेल जी की पावर आई के अपॉन डेल एक्स की पावर एल, इसको ले जाइए उस साइड में, तो ये आ जाएगा माइनस जी की पावर आई के del G I J upon del X की एल। समझ गए ना। तो आप इसका डिफरेंशिएशन करते हुए चाहे ये स्टेप पहले लिखिए चाहे ये स्टेप पहले लिखिए, ध्यान रखना लेफ्ट हैंड साइड में क्या रखना है, जी के जो ऊपर लगा हुआ है कॉन्ट्रा वेरिएंट वेक्टर, तो कॉन्ट्रा को आप इस साइड में रख लिया और इसको हमने भेज दिया है इधर भेज दिया है, ठीक है। अब देखिए हमारे पास ये आ गया है जी आई जे और डेल एक्स जी की आई के और डेल एक्स की एल। इसे मैं मान लेता हूं एक बार इक्वेशंस नंबर टू, इसे हम मान लेते हैं भाई इक्वेशंस नंबर टू। अब यहां हम लिखेंगे taking inner product, taking inner product. अब हमें इनर प्रोडक्ट लेना है विद, क्या इनर प्रोडक्ट लेंगे हम, taking inner product with both side we get, both side से of equations two we get. ध्यान से देखिए, अब हमें क्या लेना है, इनर प्रोडक्ट लेना है। इस हिसाब से लेना है कि हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड बच जाए, हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड है वो शेष रह जाए। तो मैं एक बार यहाँ से इसे हटाता हूँ, थोड़ी सी हमारे पास जगह रह जाए तो हम बखूबी इसका वर्णन यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारे पास अब हम क्या लें कि ताकि हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड ये ऐसी की ऐसी बच जाए। तो ध्यान ध्यान से देखो एक बार ऐसे है ना, ये डेल जी आई के और डेल एक्स की एल, ठीक है, नीचे से तो आ रहा है कोई दिक्कत नहीं। ये जी आई जे है, क्यों ना इस जी आई जे को, एक तो क्या चाहिए हमें, आई चाहिए। देखो एक तो हमें आई चाहिए, जे नहीं चाहिए, तो एक तो जे हटा दो, ऐसे लगा दो जे, जे को हटाने के लिए, और एक क्या बच गया, के तो आई गया, एम बच गया, तो एम ले लो। तो क्यों ना आप दोनों साइड में ऐसे मल्टीप्लाई कर दो, इससे होगा क्या वो आपको अभी दिखाई दे जाएगा। तो आप लिखना taking inner product with G की power J M, with G की पावर और ऊपर ही लेना है जे और एम को, क्योंकि ये इसके जस्ट नीचे है, तो आपको ऊपर लेना है जी की पावर जे एम को, both side of equations two we get, ठीक है। तो दोनों साइड में हम लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा भाई, जैसे ही हम दोनों साइड में लेके चलेंगे तब हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा कुछ ऐसा, ठीक है। ये तो रहा हमारे पास जी आई जे, इनर प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लाई कर दो जी की पावर जे एम से, तो चाहे इधर कर दो चाहे इधर कर दो, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये ऐसा का ऐसा del G I K upon del X की पावर एल। इसी प्रकार इसको भी मल्टीप्लाई कर दो, जी की पावर आई के है, इसको जी की पावर जे एम से करना है, इसको जी की पावर जे एम से करना है, और ये आ गया डेल जी आई जे, ये आ गया del G I J upon del X की पावर एल अपॉन में डेल एक्स की पावर एल। ठीक है, अब यहां से देखिए आप खुद ही बता दोगे, जैसे जे गायब हो गया क्या, तो डेल्टा लगेगा कि नहीं, क्रोनिकर डेल्टा जैसे इक्वेशन वन में लगाया था, ये एम बच गया है और ये जे बच गया है, ये हमारे पास एम बच गया है और हमारे पास जे बच गया है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये ऐसा मतलब कॉमन है, जे से जे कैंसिल, जे से जे कैंसिल, ऊपर तो एम बच गया है और नीचे आई बच गया है। ध्यान से भाई ध्यान से, ऊपर हमारे पास क्या बच गया है, एम बच गया है, जे से जे कैंसिल हुआ है, नीचे आई बच गया है, और ये हमारे पास ऐसा का ऐसा, ये आई और ये के और ये डेल एक्स की एल ऐसा का ऐसा। ठीक है, और इसको भी छोड़ दो एक बार, ये ऐसे देख लो, जी की पावर आई के और जी की पावर जे एम और जी की पावर जे एम। क्या मैं यहां देखिए हमें इस प्रकार से लेके आना है, देखिए ये चीज देखिए हमें इस प्रकार से लेके आना है। चलो एक बार तो इसे ऐसा कैसा ही लिखो, del G I J upon del X की पावर एल, लेफ्ट साइड हम बाद में देखेंगे। तो हमने जे एम से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमारे पास ये बच गया। अब बताइए एम और आई बराबर होते ही वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो आई की जगह जैसे ही हम वन रख देंगे, देखिए आई और एम बराबर हो जाएंगे, तो आई की जगह आप क्या रखोगे, आई की जगह आप एम रख दो। यस, आप आई की जगह है एम रख दो तो ये वन आ जाएगी। इसको छोड़ दो ऐसा कैसा, आई की जगह हमारे पास क्या आ जाएगा, आई और के आ जाएगा। ठीक है, ये ऐसा कैसा जी की पावर जे और एम आ जाएगा, और ये आ जाएगा हमारे पास से del G I J upon del X की पावर एल। ध्यान देना यहां हमने क्या लिखा है, एम बराबर आई, तो हम यहां लिखेंगे साइड में कि डेल्टा एम की पावर आई बराबर वन होता है यदि और केवल यदि आई और एम आपस में बराबर होते हैं, और ये हमारे पास क्रोनिकर डेल्टा कहलाता है, जो हम हमारे पास पिछले वाली यूनिट फोर्थ के अंदर अच्छे से सीख चुके हैं। तो यहाँ या तो आई रखियो या एम रखियो, रखना क्या है एम, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में एम आ रहा है। अब आप देख सकते हैं ये हमारे पास एल एच एस साइड है, ये ऐसी की ऐसी आ गई है, डेल जी की पावर एम के अपॉन डेल एक्स की पावर एल। इसलिए हमें दोनों साइड में जी की पावर जे एम का क्या करना पड़ा, इनर प्रोडक्ट हमें लेके चलना पड़ा।
ठीक है, हमें क्या करना पड़ा भाई, इनर प्रोडक्ट हमें लेके चलना पड़ा, है ना। तो ऐसे करते करते आप इस स्टेप्स तक आ जाओगे। यहां तक आपके किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यस, यहां तक आपके किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। तो मैं एक बार यही स्टेप्स ऊपर लिख लेता हूं। तो ये आ गई है हमारे पास डेल जी की power M K upon del X की power L, upon del X की पावर एल, और ये हमारे पास बराबर में आ गया है। ठीक है, अब अगर आप यहां से ध्यान दोगे कि हमें लेफ्ट साइड तो आ गई है, तो कैसे भी हमारा मकसद था कि हम लेफ्ट हैंड साइड तक पहुंचे। अब हमें राइट हैंड साइड की ओर जाना है। देखिए राइट हैंड साइड की ओर जाने से पहले आपके पास दो प्रकार के तरीके हैं। प्रॉपर्टियों पे ऊपर ध्यान देना। इससे पहले हम एक प्रॉपर्टी फर्स्ट पढ़ चुके और एक प्रॉपर्टी हम सेकंड पढ़ चुके, और कुछ रिजल्ट्स हमें इस प्रकार से लेके आना है। और देखो प्रॉपर्टी फर्स्ट क्या कहती है कि अगर आप आई जे और के लेके आना चाहते हो, देखो ऐसे ही बता रहा हूं, आई जे और के लेके आना चाहते हो तो आपको पता है ये आई जे होना चाहिए, ये जी की पावर है के, और यहां मान लो एम लगाया तो ये एम आ गया। अगर मान लो आप ऐसे चाहते हो तो सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है कि डेल जी आई जे है। देखो हमारे पास ये ये समस्या बच गई है, इधर से देख लो। सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर आपके पास आई जे के है, अगर आई जे और के है तो आपको पता है आई का के के साथ और कोमा जे, और जे का के के साथ और कोमा आई, कुछ इस प्रकार से हमारे पास होता है। तो हमारे पास कुछ ऐसा जी की पावर में चाहिए, कुछ जी की पावर में चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, तो इसको हटाओ आप सेकंड प्रॉपर्टी से, तो क्या आ जाएगा, ये तो आ जाएगा हमारे पास ऐसा कैसा डेल जी की power M K upon del X की पावर एल। ठीक है भाई, ये तो लास्ट तक चलता रहेगा। यहां देखिए आप जी की आई के और ये जी की जे एम। यहां देखिए हमारे पास सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, आई का एल के साथ और जे, और ब्रैकेट्स लगेगा भाई फर्स्ट काइंड जैसा, आई का एल के साथ मिला मत देना भाई, आई के ऊपर डॉट है और एल सिंपल है, इस आई का एल के साथ और बचा हुआ जे, प्लस इस जे का एल के साथ, प्लस इस जे का एल के साथ और बचा हुआ है आई, और बचा हुआ है आई, तो आई का एल के साथ और फिर जे, फिर जे का एल के साथ और आई, और साइड में क्या लिखोगे, यूजिंग सेकंड प्रॉपर्टी। ठीक है, तो एग्जाम में अगर आप लिखोगे तो लिखोगे using second, using property of a, using property of a Christoffel symbol, christoffel symbol, ठीक है। एग्जाम में आप सेकंड मत दिखाना, मैं एक बार यहां बता देता हूं कि हमने सेकंड प्रॉपर्टी ली है। एग्जाम में केवल ऐसे लिखना कि using property of Christoffel symbol. तो हमने christoffel symbol की प्रॉपर्टी ली तो कुछ हमारे पास इस प्रकार से इसका रिजल्ट है ये आ गया है, ठीक है। अब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, तो ये तो आ जाएगा हमारे पास डेल जे की एम के अपॉन डेल एक्स की पावर एल। ये देखिए क्या हो जाएगा, माइनस जी आई के जी जे एम और ये इसके साथ इनटू में I L और के, I L और के, फिर ये पूरा का पूरा माइनस साइन सहित इसके साथ, तो माइनस जी की पावर आई के, जी की पावर जे एम, जी की पावर जे एम, और ये आ जाएगा जे का एल के साथ है और आई, जे का एल के साथ और आई। अब देखिए यहां हम इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी को काम में लेंगे। अब यहां ध्यान दीजिए ये के है ना, तो ये पहले और लिख लीजिए, ये हमारे पास है पहले लिख लीजिए, तो मैं इसको ऊपर लिखना चाहूंगा ताकि मैं आपको अच्छे से इसे एक्सप्लेन कर सकूं, ठीक है। यहाँ की हम फिर से फर्स्ट प्रॉपर्टी लगाएंगे। अब देखिए फर्स्ट प्रॉपर्टी है वो आपको रटनी नहीं है, क्योंकि यहाँ तो हर बार सिंबल बदलते जाएंगे, कितनी बार आप प्रॉपर्टियों को रखेंगे, इसलिए मैंने अप्लाई करना बताया था कि ऐसे याद ही रखना है। जैसे देखिए यहाँ के है तो के कहाँ है ऊपर वाले में, ये रहा, इसमें तो नहीं है ना, इसमें होता तो आपके पास ऑप्शन रहता चाहे ये लो चाहे ये लो, बट यहाँ आगे की ओर के है तो ये आगे की ओर के है, तो आप इस स्टेप्स को कैसे लिख सकते हो, जी की पावर जे एम, जी की पावर जे एम, ठीक है भाई, जी की पावर जे एम, और ये क्या आ जाएगी हमारे पास, और इसको लिख लो ऐसे ब्रैकेट्स में ले लो, जी की आई के, जी की आई के, देखो ध्यान से, जी की आई के और इनटू में I L और के, I L और के, कुछ नहीं है बस इसको हमने बाहर लिख लिया। आगे वाला हिस्सा देखिए ये स्मॉल के है तो ये भी हमारे पास स्मॉल के आ जाएगा, ठीक है। एक तो ये हो गया। इसी प्रकार ये देखिए यहाँ आगे की ओर आई है तो ये ये वाला जरूरत होगा, इसका मतलब इसकी हमें जरूरत नहीं है, जी की जे एम की, जी की जे एम की, तो ये कितना आ जाएगा जी की आई के, ये आ जाएगा जी की आई के, और ये जे एल और आई, ये जी की जे एल और आई, ये आ जाएगा हमारे पास जी की जे एल और आई। अब यहां से आप एक बात देख सकते हैं, क्या हमारे पास christoffel symbol का सेकंड काइंड की डेफिनेशन बन गई है? देखिए ध्यान से देखिए, क्या हमारे पास यहाँ christoffel symbol की सेकंड काइंड की प्रॉपर्टी बन गई है? तो अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे, ठीक है भाई, अगर आप इसे यहां ध्यान से देखेंगे तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये देखिए ये के है और ये के है, तो मतलब लेफ्ट साइड वाला तो ऐसा कैसा एम के और एक्स की पावर एल, ठीक है, ये तो ऐसा कैसा। ये देखिए माइनस का छोड़ दीजिए जी की पावर जे और एम को, ये के है तो ये के है, ये I L है और ये आई यहां नहीं आना चाहिए था भाई, यहां ये हमारे पास है I L और नहीं आना चाहिए था। अब देखो हमारे पास कहीं ना कहीं पीछे गलती हो गई है, तो अब छोटी सी कौन सी स्टेप्स हमारे पास छूटी है भाई। लेफ्ट साइड तक तो यहाँ तक ठीक था, राइट साइड में हमारे पास यहाँ माइनस जी की power J M, minus G की पावर जे एम या जे की पावर आई के, यहाँ तक भी हमारे पास कोई दिक्कत नहीं है। I L के साथ ही के आएगा, मतलब हमारे पास यहाँ एक प्रॉपर्टी बच गई, I L के साथ हमारे पास जे आएगा या के आएगा, हम यहां से थोड़ी सी गलती कर गए हैं भाई, ठीक है। एक बार देखो थोड़ा सा ध्यान देना, ये तो हमारे पास ऐसे ही था, ये तो हमारे पास है जी की पावर जे एम था, ये हमारे पास जी की पावर जे एम था और ये हमारे पास जी की पावर आई के था, ये हमारे पास जी की पावर आई के था। और यहाँ हमारे पास क्या था भाई, del G upon del x की power L, del G upon del x की पावर एल, यहाँ आई और जे था। देखो हमारे पास यहां से गलती हुई है, ये हमारे पास है डेल जी I L और एक्स आई जे और ये एल था, तभी मैं सोचूं कि अंदर के कैसे आ गए। अब देखो हमें क्या लगाना है, इसकी वो सेकंड प्रॉपर्टी लगाई थी, तो सेकंड प्रॉपर्टी लगाओगे तो क्या आ जाएगी भाई, आई का एल के साथ है और जे, आई का एल के साथ है और ये जे, इसी प्रकार आई जे का एल के साथ है, जे का एल के साथ है और आई, इसी प्रकार जे का एल के साथ और आई, जबकि हमने क्या किया I L यहां के लगा दिया और जे एल और आई, ये तो सही लिखा भाई, यहां गलती हो गई है अपने से, यहां जे आएगा, यहां गलती हो गई है भाई हमारे पास से, यहां जे आएगा। तो आप सुधार कीजिए, जहां हमने लिखा था ना, आप थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाइए अपने एक दो स्टेप्स छोड़ के, कि जहां हमने लिखा था कि I L और साइड में लिखा था using property of a Christoffel symbol, वहां आप ऐसे लिखिए, चलो मैं एक बार ऊपर स्टेप को लिख देता हूं, वहां आप ऐसा लिखिए कि लेफ्ट साइड तो ऐसा कैसा, ये माइनस जी की जे एम, जी की आई के, जी की आई के, ठीक है, इसमें यही होता है, प्रैक्टिस नहीं होती है तो। अब ये लिखना आप I L और जे, एक तो ये आ गया I L और जे, दूसरा सही है आपका आगे वाला जे एल और आई, ठीक है, ऐसे ब्रैकेट्स में हमने लगवाया था। इसके साइड में आपने लिखा था यूजिंग सेकंड प्रॉपर्टी, शायद हो सकता है आपने सही भी लिखा होगा, मैंने लिखते वक्त गलत कर दी होगी। Using second property of Christoffel symbol, तो I L और जे और जे एल और आई। अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और ये हमारे पास है इसके साथ है मल्टीप्लाई होगा। तो फिर इससे नेक्स्ट स्टेप हमारे पास कुछ ऐसे थी, इससे नेक्स्ट स्टेप हमारे पास है कुछ ऐसी थी, जे की जे एम, जी की आई के और जे एल और आई, जे एल और आई। ठीक है, अब यहां से ध्यान से देखिए, यहां आगे की और जे है तो मिलाना प्रोसेस तो हमारे पास यही है, मिलाना हमें यही है। आगे की और हमारे पास ये जे है तो पहले इस जे को अंदर ले लो, तो मैं आई और के इसको तो रख रहा हूं ऐसे, आई और के मतलब इसको तो रख रहा हूं बाहर और जे एम को ले जा रहा हूं अंदर, जे और एम को ले जा रहा हूं अंदर। ठीक है, इसी प्रकार देखिए यहां कौन मैच है, आई है तो आई वाला रख दो, आई है तो आई वाला तो ले रख दो, इससे अलावा छोड़ दो बाहर जे जे एम और आई और के, क्योंकि ये तो हमने सही लिखा था, तो ये आ गया हमारे पास ऐसा का ऐसा। अब देखिए ये हमारे पास है जी की पावर आई और के, ये जे है, ये जे के साथ मैच है, तो डेफिनेशंस बताइए, नीचे I L है तो मैं यहां I L लिख लूं ना। अब ये जे है, ये जे के साथ, तो कौन बचा, एम बचा, कौन बचा, एम बचा। ऐसे ही हमारे पास ये जी की जे एम है, ये सेकंड काइंड की डेफिनेशन है। ये हमारे पास क्या है, जे और एल, ये आ गई जे और एल, ये आई है तो आई कैंसिल, ये के बचेगा, और साइड में लिखो यूजिंग डेफिनेशन ऑफ, ये लिखते ही क्लियर हो जाएगा, using definition of a Christoffel symbol of second kind, पूरा लिखना है भैया, Christoffel symbol of a second kind, yes symbol of a second kind. तो ये हमारे पास सेकंड काइंड का सिंबल लगाने के बाद हमारे पास ऐसे आया। तो पहले हमारे यहाँ के होने की वजह से हमने ये इधर ले लिया, ये इधर ले लिया, ये छोटी सी गलती होगी तो ध्यान रखना, आपका कुछ आई जे छूट जाएगा तो ये ही होगा। तो ये तो हमारे पास चलो छोटा ही क्वेश्चन था, वापस पकड़ लिया, वरना मैं ये बोलता कि अब आप खुद से करोगे, क्योंकि पीछे जाना इम्पॉसिबल सा हो जाता है। और ठीक है, ये हमारे पास डेफिनेशन लग गई है सेकंड काइंड की christoffel symbol लगाना, ये ऐसे आ जाएगी। यही हमें प्रूफ करना है। देखिए क्या प्रूफ करना है हमें, जी की पावर एम आई, क्या प्रूफ करना है भाई हमें, एक तो एक तो ये चाहिए माइनस जी की आई के, कैसे कर लो, आई के आई के लिखो, एम आई एल, एम और I L, चलो ये स्टेप्स तो आ गई। इसी प्रकार करना है के आई और एल, यहां आप आई लगाओ भाई, यहाँ आप आई लगाओ, देखो ये आई है, यहाँ एक मिनट आप आई लगाओ, छूट गया हमारा, इसके अंदर भी कुछ ना कुछ आई लगाओ, एम मतलब नेक्स्ट स्टेप में इसको देख के लिख देना, एम आई है और के आई और एल है। सही में इसमें कुछ स्टेप्स है वो छूट गई है, ठीक है। आप दोबारा से ढूंढोगे तो ये मिल जाएगी और यही हमारे पास हेंस प्रूफ की ओर आएगी, ठीक है, यही हमारे पास हेंस प्रूफ की ओर आएगी। तो आप बिल्कुल ईमानदारी से वापस स्टेप बाय स्टेप्स करोगे, थोड़ा सा पीछे जाओगे तो हमारे पास किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें ये करना है। प्रॉपर्टी थर्ड है Christoffel symbol of a second kind की। तो ये हमने क्वेश्चंस बना के लिख लिया है कि देखिए आप इस प्रकार से इसे ध्यान में रखने वाले हो, ठीक है भाई। तो अब हमें बिल्कुल भी रटना नहीं है कि ये प्रॉपर्टियां हमारे पास ऐसे किस प्रकार से होती है। प्रूफ हम इसका कर चुके हैं, किसी भी रूप में ये आपको एग्जामिनेशंस के अंदर पूछी जा सकती है, ठीक है। तो अब एक बार मैं इसे मिटा रहा हूं, देखो वापस हम लिखेंगे इसी प्रॉपर्टी को। तो आप अपनी मर्जी से कैसे भी शुरुआत कीजिए। जैसे मान लो मैंने शुरुआत कर दी डेल जी आई और जे ले लिया, ठीक है, सबसे सिंपल आई जे और के ले लिया। तो आप क्या लिखोगे, माइनस जी ऐसे लगा देना, फिर माइनस जी और ऐसे लगा देना। सबसे अच्छा तरीका तो ये, एक ऊपर आएगा दो नीचे, एक ऊपर आएगा दो नीचे, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं भाई, सीधी सी बात है। एक ऐसे आएगा, एक ऊपर आएगा, दूसरा और तीसरा हमारे पास ऐसे आएगा, जो आगे रिलेटिविटी में चलेंगे msc फाइनल के अंदर वन टू थ्री बहुत बार चलेगा ऐसे। तो देखो ये वन टू और थ्री, मतलब नीचे क्या है, के है, यहाँ आप स्मॉल के रख दो और स्मॉल के रख दो, ठीक है। अब जैसे मान लो आपके पास आई और जे है, तो पहले आप आई रखोगे तो यहाँ जे लगा दो, और यहाँ पहले जे रखोगे तो आप आई लगा दो, ठीक है। अब यहाँ आप कुछ भी लिख सकते हो, क्या, जैसे मान लो मैंने एम लगाया तो आप एम लिखिए, एम लगाया तो आप यहाँ एम लिखिए, ये चारों हमारे पास कॉमन आ गई। अब आप सबसे पहले क्या मानोगे, सवाल हमारे पास ये है, सबसे पहले हम क्या मानेंगे, हमें पता है माना तो ऐसे जाएगा जी आई जे, और एक यहाँ कॉमन आना चाहिए, एक यहाँ कॉमन आना चाहिए। अब की बार कौन कॉमन आ रहा है, एम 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 और एम। तो कुछ ऐसा मानेंगे कि जी की एम इधर भी आ जाए और जी की एम इधर भी आ जाए, और ये डेल्टा की पावर एम से एम कैंसिल हो जाए। अब ऊपर आई और जे में आपको कोई एक लेके आना है, जैसे मान लो मेरे को जे चाहिए तो आप ऊपर जे लगा लो और ये जे, अब यहाँ आप अपनी मर्जी से कुछ भी मानिए, इनमें से नहीं लेना है, बस बिल्कुल नया मानना है। और नया हमने मान लिया L, तो ये नीचे L, तो यहाँ लगा दो L। तो इसको अगर आप प्रूफ करना चाहोगे तो सबसे पहले हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। फिर दोनों साइड में टेकिंग इनर प्रोडक्ट लेना है, वो आप यहाँ से एडजस्ट करके देख लोगे। दोनों साइड में डिफ्रेंशिएशन करोगे। अब इसका डिफ्रेंशिएशन दोनों साइड में किसके रिस्पेक्ट में होगा, के के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन होगा। और आप एक बार करके देखना, ये आपका प्रूफ हो जाए तो समझ लो कि प्रॉपर्टी थर्ड है वो आपको अच्छे से समझ में आ गई है। और अगर ये प्रूफ नहीं होता तो समझ लो अभी आपके कमी है एक्सपीरियंस की, तो बार बार प्रैक्टिस करते रहिए, जरूर समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो ये थी हमारे पास प्रॉपर्टी थर्ड। इस थर्ड प्रॉपर्टी को भी आप बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखोगे, मैंने जैसा लिखा है वैसा बिल्कुल भी याद नहीं रखोगे। इंडिसीज आपके पास आई जे के एल एम वगैरह कुछ भी हो सकती हैं। यस, हमारे पास इंडिसीज आई जे के एल एम की बजाय हमारे पास कुछ भी पॉसिबल हो सकती हैं। ठीक है, अब देखिए हमारे पास लास्ट इसकी प्रॉपर्टी फोर्थ है। फोर्थ प्रॉपर्टी को आप कुछ इस प्रकार से याद रखना, आई जे और के, या आई आई और जे। ठीक है भाई, आई आई और जे है, ये हमारे पास इस प्रकार से होती है one upon two G, one upon two G del G upon del X, ठीक है, del G upon del X की जे अपॉन डेल एक्स की जे। यस, ये हमारे पास इस प्रकार से होते हैं, I I J is equal to one upon two G del G upon del X की पावर जे। ठीक है, ये हमारे पास फोर्थ प्रॉपर्टी होती है। इसको भी हम काफी तरीके से लिख सकते हैं, ध्यान से देखना भाई। हमारे पास ही अब ये जी क्या है, हमारे पास सिंपल जी छोड़ा है, तो आपको एक बार मान के चलना पड़ेगा ये जी हमारे पास वास्तव में ऐसे है जी आई जे। यस, ये जी हमारे पास वास्तव में ऐसे है जी आई जे। ठीक है, अब देखो एक छोटी सी चीज की तरफ ध्यान देना, प्रॉपर्टी तो हमारे पास यही है, मैं इसको कई प्रकार से लिखूंगा, फिर हम इसको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ताकि एग्जामिनेशंस के अंदर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कतें ना आए। क्या आप इसके अंदर वन बाई जी टू को इधर ले जा सकते हैं? देखिए नीचे टू है, आप इसको ऐसे ला सकते हैं क्या? मतलब आप इसे ऐसे लिख सकते हैं one upon G del by del X की जे और root G, one upon G, one upon G del by del X की पावर जे और रूट जी। क्या आप ऐसे लिख सकते हैं इसे? तो आप इसे ऐसे नहीं लिख सकते।
देख लो आप एक बार वन बाई टू जी को ले जाके लिख सकते हो क्या? तो ये हमारे को लगता नहीं कि आपको इस प्रकार से इसे लिख सकते हो, क्योंकि रूट वाले का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, अरे ऐसे समझो एक बार, मान लो एक्स के रिस्पेक्ट में ही है तो रूट का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन अपॉन टू रूट होता है, वन अपॉन टू रूट होता है। तो आप यहां रूट जी लगा के देखिए तो क्या आप इसे ऐसे लिख सकते हैं वन अपॉन रूट जी, क्योंकि इसका डिफ्रेंशिएशन करके देखोगे तो ये होता है वन अपॉन टू रूट के अंदर और खुद रूट वाले का डिफ्रेंशिएशन और खुद रूट वाले डिफ्रेंशिएशन, तो डेल बाई डेल एक्स की जे इंटू जी। तो यहां हमें रूट जी लगाना होगा, ठीक है भाई, यहां हमें रूट जी लगाना होगा। देखो पहले तो चलो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करो। प्रॉपर्टी फोर्थ हमारे पास यही है, कुल मिला के बात है, प्रॉपर्टी फोर्थ है हमारे पास यही है। आप इसको कितनी प्रकार से लिख सकते हैं, पहले तो हम इस बात की ओर ध्यान देना चाहेंगे। जैसे मैं बोलूं कि भाई आप है ना रूट एक्स का डिफरेंशिएशन करो, किसके सापेक्ष, जैसे मैंने बोल दिया कि u के सापेक्ष करो, ठीक है। तो आपको पता है रूट एक्स का कितना होता है वन अपॉन टू रूट x, पहले रूट का होगा वन अपॉन टू रूट, फिर एक्स का होगा del x upon del u, okay. तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि one upon root g, one upon root g del by del x की j into root g, into root g. क्यों भाई? क्योंकि ऐसे लिख सकते हैं, प्रूफ करके देख लो, चाहे इसको तो छोड़ दो, ऐसा कैसा, रूट का कितना होता है भाई वन अपॉन टू रूट, और खुद जी का कितना हो जाएगा del g upon del x की जे। अब रूट जी को रूट जी से गुणा करो जी आ जाएगा, तो वन अपॉन टू जी और del g upon del x की जे, मतलब हम इस प्रॉपर्टी को ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये आप ऐसे भी लिख सकते हैं आई अपॉन आई जे के बराबर हमारे पास ऐसे भी होता है, आई और आई जे के बराबर हमारे पास ऐसे भी होता है, ठीक है। तो आप इस प्रकार से भी लिख सकते हो, या आप इसे और भी देखो और ज्यादा अच्छे से अगर आप देखना चाहो तो इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, del by del g del by del x की power j, del by del x की पावर जे, क्योंकि देखो डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में उसमें गलती मत करना। और आप इसे लॉग रूट जी भी लिख सकते हो, आप इसे लॉग रूट जी भी लिख सकते हो। क्यों भाई? लॉग का डिफरेंशिएशन कितना होता है वन अपॉन, और फिर जी का कितना हो जाएगा रूट के अंदर, और ये आ जाएगा। तो इसको देखो फिर से हमारे पास ये आ जाएगा one upon root g del x की पावर जे। फिर आप रूट का करते फिरोगे तो और आगे चल के हमारे पास ये आ जाएगा। तो आप इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हो, तो आप इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना। अब हमारे पास यहां लिखेंगे if g is positive, yes, यहां हम लिखेंगे ये जी हमारे पास क्या है भाई, पॉजिटिव है। तो आप इसी सिंबल को ऐसे भी लिख सकते हो आई आई और जे, ठीक है भाई, क्योंकि जी नेगेटिव हो जाएगा तो रूट के अंदर आयोटा आ जाएगा और आयोटा आ जाएगा तो हम काल्पनिक दुनिया में चले जाएंगे, यानी इमेजिनरी पार्ट्स में चले जाएंगे। तो सोचो अगर जी नेगेटिव आ गया तो, अगर जी नेगेटिव आ जाए तो आप इसे ऐसे लिख लो कि आई और आई जे, यस आप इसे ऐसे लिखो, आई और आई जे नेगेटिव में आ गया तो आप पहले से ही माइनस का साइन लगा के रखो और बोलो if G is negative, if G is negative, ठीक है, और यहाँ जी लिख लो। अब मान लो जी की वैल्यू हमारे पास से माइनस फाइव आ गई तो यहाँ माइनस माइनस फाइव रखेंगे तो माइनस माइनस से प्लस फाइव है, यानी रूट के अंदर किसी भी हालत में आयोटा नहीं बनना चाहिए, इमेजिनरी नहीं आना चाहिए, ये भी हमारे पास इसके बराबर होता है। ठीक है, अब आप ये सोचेंगे कि हमारे पास ये जी माइनस में क्यों ले लिया, तो ये जहां सबकी जगह आप ऐसे लिखना कि वेयर जी है वो हमारे पास डिटर्मिनेट है जी आई जे का, जो हमारे पास नेगेटिव भी आ सकता है और पॉजिटिव भी आ सकता है। अरे ऐसे मान लो, देखो वास्तव में जी आई जे क्या होता है, मैं पहले वाली यूनिट फोर्थ वो रिपीट नहीं करना चाहता, पर आप देखो एक बार, वास्तव में जी आई जे होती है वो ऐसे होती है G one one, G one two, G one three. चलो एक बार टू क्रॉस टू की ले लो, ठीक है, जैसे ऐसे देखो मैट्रिक्स दो तीन चार और पांच, मान लो ये जी के बराबर है, मैं बोलूं इसका डिटर्मिनेट निकालिए तो इसका डिटर्मिनेट कितना आ जाएगा, जी आई जे के बराबर है मान लो, तो पांच दूनी दस से माइनस चार तीय बारह, तो कितनी आ गई माइनस का दो। तो अगर इसका जी नेगेटिव आता है तब तो हम ये फॉर्मूला काम में लेंगे, और मान लो हमारे पास ऐसे आ गया या हमारे पास ऐसे आ गया आठ दूनी सोलह माइनस का बारह प्लस का आ गया चार, तो हम ये वाला काम में लेंगे। तो ये हमारे पास एक प्रकार से क्वेश्चन है। अब इसका क्वेश्चन आपको एग्जाम में कैसे भी घुमा के दे सकता है, ध्यान ध्यान देने वाली बात ये हुई, ये हमारे पास प्रॉपर्टी है, इसका क्वेश्चन हमें कैसे भी घुमा के दे सकता है। जैसे देखो क्वेश्चन ही क्वेश्चंस बनते हुए नजर आ रहे हैं, आपको ऐसे भी बोल सकता है कि सो that इसके बराबर आप ऐसा सिद्ध करो, या हमें क्वेश्चंस में बना के ऐसे भी दे सकता है so that I J I I J बराबर आप ऐसा सिद्ध करो, वन अपॉन रूट जी कुछ ऐसा दे सकता है, या हमारे पास क्वेश्चन से बना के ऐसे दे सकता है सो that, और ये ऐसे लिख के दे सकता है if ji is positive, या आपको क्वेश्चंस बना के ऐसे दे सकता है सो that इसके बराबर हमारे पास ऐसा है। ठीक है, तो ये चारों हमारे पास क्वेश्चंस बना के पूछे हुए हैं। एक बार इन दोनों को एक साथ लिख दिया, एक साथ लिखने का मतलब समझते हो, ऐसे लिख के दिया कि आई आई जे बराबर सिद्ध करो कि डेल एक्स की power del J log root J is equal to Is equal to del by del x की j log root minus j. यहां लिख दिया जी पॉजिटिव इंटीजर आएगा, यहां लिख दिया जी नेगेटिव वैल्यू आएगी, ठीक है। ऐसे लिख के दे दिया तो ऐसे भी दे सकता है। ये अलग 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 क्वेश्चन हैं और आप जानते हैं कि ये चारों हमारे पास एक ही जैसे क्वेश्चन हैं। यस, ये हमारे पास चारों एक ही जैसे क्वेश्चन हैं। यहाँ आपको लिखना नहीं है, बस केवल और केवल आपको याद रखनी है। ऐसे क्वेश्चनों के लिए हिंट है कि जी हमारे पास डिटर्मिनेट है जी आई जे का। यस, जी हमारे पास डिटर्मिनेट है जी आई जे का, ध्यान देना, रटना नहीं है। ये आई जे, ये इसका नीचे वाला ही आई जे है, ये आई जे हमारे पास नीचे वाला ही आई जे है, ये आई जे हमारे पास नीचे वाला ही आई जे है, ये आई जे हमारे पास नीचे वाला ही आई जे है। तीन चार बार जोर दे के इसलिए बोल रहा हूं ताकि रटना नहीं पड़े। आई जे है तो आई, इसका आई ऊपर काम में ले लो, तो ये जे है ये डिफरेंशिएशन में काम में लेंगे, ठीक है। तो पहले तो देखो बात मैं यहां कंप्लीट करता हूं। ये चारों क्वेश्चन हमारे पास एक जैसे हैं, चारों को प्रूव करने का तरीका हमारे पास एक ही है। इसके बाद आप ये लिख दो, ये लिख दो, ये लिख दो, इस बात से हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो मानते हुए चलूंगा कि हमारे पास वास्तव में क्वेश्चन है वो यही है, बाकी नीचे इसके स्पेशल रिजल्ट हैं जो इसी को घुमाने फिराने के ऊपर आ जाते हैं। तो ये इतना बड़ा इश्यू नहीं है, बस इश्यू ये है कि आप इसे कैसे याद रखोगे। तो ये हमारे पास एक प्रकार से प्रॉपर्टी फोर्थ है, ठीक है भाई। ये हमारे पास प्रॉपर्टी फोर्थ है। किसकी प्रॉपर्टी फोर्थ है भाई? christoffel symbol की। याद रखोगे I I J, I I J one upon two G del G upon del x की पावर जे, ठीक है। और हिंट के तौर पे लिखना है, आगे हम प्रूफ में काम में लेंगे, इसलिए मैं बता रहा हूं पहले ही कि जी की जगह है वास्तव में हमारे पास ऐसे है, ये जो जी लिखा हुआ ना वास्तव में इसे ऐसे लिखना चाहिए two G I J del G I J upon del x की पावर जे, और ऐसे एग्जाम में दे भी सकता है, ध्यान रखना भाई इस बात का, ऐसे हमें एग्जाम में बोल सकता है, इसके बराबर आप प्रूफ करो तो हमारे पास एक नई समस्या क्रिएट हो जाएगी कि ये हमारे पास कहां से आ गए। तो ध्यान रखना इसमें जो नीचे लिखा हुआ मिलेगा वही हमारे पास जी की वैल्यू होगी। जैसे मान लो मैं इस प्रॉपर्टी को घुमा के एल एम एन बोलना चाहूंगा, तो क्या मैं एल एम एन बोल सकता हूं? तो ध्यान देना नहीं, पहले नीचे की ओर ध्यान देना क्या है। जैसे मान लो नीचे की ओर हमने ऐसे लिख दिया एम एन है, तो ये आ जाएगा हमारे पास one upon two G del G upon del x की पावर फिक्स है। तो यहां बताइए हिंट हमारे पास क्या आ जाएगी, जी। यहां जो नीचे है एम और एन, तो यहां हम मान के चलेंगे एम और एन है, तो एम है ये आप ऊपर ले लीजिए एम, ठीक है, लेफ्ट वाला एम तो आप ऊपर लीजिए, एन वाला आप इधर लीजिए, या आप इसका उल्टा कर लीजिए। देखिए रटने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, या आप इसे बिल्कुल उल्टा कर सकते हैं डेल जी अपॉन। मान लो आपने एन इधर ले लिया, कोई एक समान तो बच गया कौन, एम, तो एम आप इधर कर देना, तो एम आप इधर कर देना। अब आप समझ सकते हो अगर मैं यहां जे कर दूंगा तो जे और जे एक जैसे, तो आई हमारे पास इधर आ जाएगी, तो आई हमारे पास इधर आ जाएगी। तो ये है हमारे पास वास्तव में प्रॉपर्टी है, Christoffel symbols of a fourth property है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको बिल्कुल भी याद रखने की, सॉरी इसमें रटने की जरूरत नहीं है किस प्रकार से आई जे, क्योंकि हमारे पास एग्जामिनेशंस के अंदर जरूरी नहीं है कि वो आपको आई और जे ही लिख के दे, ठीक है भाई, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि वो हमारे पास आई और जे ही लिख के दे। तो अभी हमारे पास प्रॉपर्टी फोर्थ चल रही है और ये हमारे पास इसकी लास्ट प्रॉपर्टी है। इसके बाद हमारे पास christoffel symbol से रिलेटेड एग्जाम्पल्स और क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चंस को हम ऐसे बना के लिख लेते हैं क्वेश्चंस के अंदर कि सो that, एक पर्सन्स बना के हम लिख लेते हैं सो that. अब आप समझ गए किसी भी प्रकार से इसको दिया इधर उधर घुमा के दिया जा सकता है। तो मैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट करेगा यहां नीचे क्या लिखा है, तो हमने मान लो नीचे एल लिखा है, तो इसको फिक्स कर दो one upon two G del G upon del X की पावर, ठीक है। अब यहां ध्यान देना, अगर मैं ऊपर आई ही लिख लेता हूं, लिखना इन दोनों में से ही है, आई लिख लेता हूं तो आप यहां जे लिखोगे, यस I लिख लेता हूं तो आप यहां जे लिखोगे। अगर मैं यहां जे लिख लेता हूं, अगर मैं यहां लिखो आप ये बात को अलग अलग है कि अगर मैं यहां जे लिख लेता हूं तो आपको क्या लिखना होगा, del G upon del X की आई लिखना होगा। अगर मैं यहां वापस से, मतलब इन दोनों में से कोई एक एक समान करना है, तो एक बार तो हम इसे बुक के हिसाब से ही रहने देंगे कि ये आई और आई है, तो नीचे आई जे है तो आपको लिखना नहीं है, बस हिंट के तौर पे ही मैं आपको बता रहा हूं कि यहां जो जी है ये वास्तव में ऐसे है, आप इसे लिखिएगा मत इस बात को, ठीक है। जो नीचे आई जे है वही जी आई जे का डिटर्मिनेट यानी सारणिक का मान निकाला करते थे, मैट्रिक्स का डिटर्मिनेट निकाला करते थे, वही ऐसे ही है, बस इसी को जी से डिनोट किया गया है। तो आप तीन बराबर के साइन लगा सकते हैं। तो ये हमारे पास इस प्रकार से इसे डिनोट किया गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन है कि आप इसे सिद्ध कीजिए, आई आई और जे, यस कहीं आपको एल दिखाई देने लग जाए, आई आई और जे इज इक्वल टू, तो अब इसे बिल्कुल सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखता हूं, आई आई और जे इज इक्वल टू One upon two G del G upon del X की पावर जे। ठीक है, इस बात को अपन लिखेंगे नहीं, ये बात हम केवल याद रखेंगे। प्रॉपर्टी हमारे पास फोर्थ चल रही है और लगाइए ये क्वेश्चंस हमारे पास वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। मान के चलिए एग्जाम में लगभग लगभग पूछा जाता है, नहीं भी पूछा नहीं भी पूछा जाएगा तो भी इसकी जो प्रॉपर्टी है किस प्रकार से हम इसे सोल्व करते हैं, बहुत सारी बातें आपको इसके अंदर सीखने को मिलेंगी। यस, बहुत सारी बातें आपको इसके अंदर सीखने को मिलेगी। ज़्यादातर एग्जाम में ये पूछा जाता है, क्यों एग्जाम में पूछा जाता है ये तो हम इसका प्रूफ करेंगे, आपको तभी पता चल जाएगा कि हाँ इसके अंदर इतनी सारी चीज़ें हैं जो हमें वास्तव में अच्छे से पता होनी चाहिए। ठीक है, तो आज इस लेक्चर्स को हम एक बार यहीं रोकेंगे, क्योंकि जैसे मैं इसका प्रूफ बताऊंगा तो ये काफ़ी लंबा चला जाएगा। हो सकता है मैं 10 मिनट में भी समझा दूं, हो सकता है मैं इसमें 40 मिनट भी ले लूं, क्योंकि वो तो इसके समझाने के ऊपर कि कैसे रिप्लेस कर सकता है। समझाना ये नहीं कि देखो ये दे दिया और इसे प्रूफ करके बताओ, समझाना ये है कि अगर ये बदल के दे दिए तो एग्जाम में क्या करोगे। तो रट के तो जा नहीं सकते कि आई जे है, यहाँ तो इतनी ही बार लगेगी एग्जामिनर को कि ये लो जी जे और एम और जे, जे एम और जे लिख के दे सकता है क्या ऐसे? बिल्कुल एक समान होना चाहिए दोनों का। तो बताओ भाई क्या आएगा? तो ये तो ठीक है one upon two G del X की पावर, बताओ यहाँ क्या आएगा? दोनों जे काम में आ गए तो बचा हुआ एम इसके रिस्पेक्ट में आ जाएगा। और बताइए वास्तव में जी क्या है? ये नीचे वाला एम और जे लगा हुआ है। तो अगर ऐसे प्रूफ करवा लिया तो आप तो गए काम से, क्योंकि आपको फिर आप क्या करोगे, अगर मान लो याद भी रख लिया तो आप ऐसे बोलोगे देखिए आई की जगह तो जे शिफ्ट किया है, और यहाँ आप फिर घूम जाओगे कि जे की जगह एम शिफ्ट किया है, तो आपको ऐसे थोड़ी सी दिक्कत यहाँ हो सकती है। इसलिए हम पहले ही बिल्कुल तीनों प्रॉपर्टियों को हमने ऐसे ही बताया है कि किसी भी प्रकार से आपको इनके सिंबल याद ना रखना पड़े, बस केवल और केवल आप तो इसकी प्रोसेस सप्लाई पे ध्यान दो कि अगर ऐसे है तो ये जी का मतलब क्या है, दोनों एक समान है आई और आई, तो यहाँ जे आ जाएगा। ये हमारे पास लास्ट प्रॉपर्टी है जो आपको याद रखनी है, और इसका प्रूफ अगर आपने प्रॉपर्टी अच्छे से याद रख ली तो प्रूफ को करने में आपको कोई दिक्कत आने ही वाली नहीं है। ठीक है, तो ये आपको यहाँ तक ऐसा कैसा लिखा हुआ मिलेगा। नेक्स्ट लेक्चर नंबर थ्री के अंदर हम इसे प्रूफ करने वाले हैं, तो 15 20 मिनट 40 जितने भी लगते हैं इसे ईमानदारी से, या ईमानदारी का मतलब हमारे पास यहाँ घुमा घुमा के बताएंगे कि किस प्रकार से आप इसे समझ सकते हो ताकि आपके एग्जामिनेशन में गलती ना हो। और गलती से बचने का एक ही तरीका है, ये टेंसर्स एनालिसिस का पेपर है, ये प्रैक्टिस मांगता है भाई। आप जितनी अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करोगे उतने ही अच्छे से आप इन christoffel symbol या पहले आपने जो कॉन्ट्रावेरिएंट कोवेरिएंट वगैरह पढ़ा है, मिक्स टेंसर क्या होता है, सिमेट्रिक टेंसर्स क्या होता है, fundamental covariant tensors of order two क्या होता है, या हायर ऑर्डर के कॉन्ट्रावेरिएंट कोवेरिएंट्स वगैरह क्या होते हैं, तो ये सब आपको प्रैक्टिस करने के बाद ही आप इसे अच्छे से एग्जामिनेशन के अंदर ही निकाल पाओगे। ठीक है, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर्स में। यहाँ तक ऐसा कैसा लिखा हुआ मिलेगा, आते ही साथ हम इस क्वेश्चन को प्रूफ ही करने लगेंगे। ठीक है भाई।